KNOWLEDGE CENTER 4U में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। आज हम लोग काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक पर वीडियो बनाने जा रहे हैं। आज हम लोग भारत के प्रमुख भौगोलिक उपनामों से जो भी एग्जामों में क्वेश्चंस बनते हैं फ्रेंड्स, तो वो क्वेश्चंस आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से कवर करने जा रहे हैं। तो एग्जामों में इस विषय पर कैसे प्रश्न बन जाते हैं फ्रेंड्स कि पूछ लिया जाता है कि इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से कौन सा शहर मशहूर है, भारत का प्रवेश द्वार कौन सा है, पूर्व का वेनिस पूछ लेते हैं, साल्ट सिटी के नाम से कौन सा शहर मशहूर है, सोया प्रदेश के नाम से कौन सा राज्य मशहूर है, और सुरमा नगरी कौन सी है, अरब सागर की रानी कौन सी है, उत्तर भारत का मैनचेस्टर। इस प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जामों में बन जाते हैं फ्रेंड्स इस विषय पर। तो आज वो सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे हम लोग इस वीडियो में। तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का KNOWLEDGE CENTER 4U में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। अरब सागर की रानी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो अरब सागर की रानी के नाम से जाना जाता है कोच्चि को। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। और कोच्चि से आपको ये भी याद रखना है कि कोच्चि एयरपोर्ट ये विश्व का पहला ऐसा एयरपोर्ट है जो सौर ऊर्जा से संचालित होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। किस शहर को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो किस शहर को कहा जाता है फ्रेंड्स? ये ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। अ, अहमदाबाद से आपको याद रखना है फ्रेंड्स कि यूनेस्को ने 2017 में अहमदाबाद शहर को विश्व विरासत स्थलों में शामिल किया था। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। झीलों के नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो झीलों के नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है फ्रेंड्स? ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को आंसर पता होंगे तो आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर लिखते जाइए, देखते कौन, अ, सब प्रश्नों के आंसर सही दे पाता है। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सोया प्रदेश के नाम से कौन सा राज्य मशहूर है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको बता दूं कि पिछले साल जो रेलवेज के एग्जाम हुए थे तो उसमें एएलपी और ग्रुप डी के एग्जामों में ये क्वेश्चन बना था कि सोया प्रदेश के नाम से कौन सा राज्य मशहूर है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा, मध्य प्रदेश। ठीक है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पूर्व का पेरिस किस शहर को कहते हैं? तो पूर्व का पेरिस किस शहर को कहते हैं फ्रेंड्स? हाँ, आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिख सकते हो। चलिए देखते हैं कौन इसका आंसर राइट देता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। कर्नाटक का रत्न किसे कहा जाता है? तो कर्नाटक का रत्न कहा जाता है मैसूर को। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है कानपुर को। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं, वो क्वेश्चन देखा हम लोग ने, तो उसका आंसर है अहमदाबाद। अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है और उत्तर भारत का पूछे तो कानपुर को कहा जाता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखिए, भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? तो भारत का स्विट्जरलैंड कहा जाता है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा, कश्मीर को। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इलेक्ट्रॉनिक नगर के रूप में किसे जाना जाता है? तो इलेक्ट्रॉनिक नगर के रूप में जाना जाता है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, बेंगलुरु को। अंतरिक्ष का शहर भी इसे कहा जाता है बेंगलुरु को, ठीक है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसरो जो हमारा space Indian space research organisation है, तो उसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, तो इसलिए इसे अंतरिक्ष का शहर के नाम से भी जाना जाता है। और बेंगलुरु में इसरो का हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स। तो इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की स्थापना हुई थी 1969 में, तो वो भी आप लोग याद रखिए। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नवाबों के शहर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो नवाबों के शहर के नाम से जाना जाता है लखनऊ को। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का बोस्टन किसे कहते हैं? तो भारत का बोस्टन कहते हैं अहमदाबाद को। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? अहमदाबाद को ही कहा जाता है फ्रेंड्स। तो इस तरीके के क्वेश्चंस एग्जामों में बन जाते हैं जहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का बोस्टन कहा जाता है अहमदाबाद को, भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है अहमदाबाद को ही। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं? तो बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी को। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो कोसी नदी को बिहार का शोक क्यों कहते हैं फ्रेंड्स? क्योंकि बारिश के समय ये कोसी नदी अपना मार्ग बदल कर बहती है, तो इस वजह से होता क्या है कि बिहार में बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो जाती है और इस वजह से इसे बिहार का शोक कहते हैं। बिहार में बाढ़ आने का प्रमुख कारण है कोसी नदी का मार्ग बदलना, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पश्चिम बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो पश्चिम बंगाल का शोक कहते हैं दामोदर नदी को। इस प्रकार फ्रेंड्स बिहार में कोसी नदी के मार्ग बदलने से बाढ़ जन्य स्थिति पैदा हो जाती है। उसी प्रकार पश्चिम बंगाल में दामोदर नदी के वजह से बाढ़ आती है, तो इस वजह से पश्चिम बंगाल को, पश्चिम बंगाल में दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक कहते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। बगीचों के नाम के शहर से किस शहर को जाना जाता है? तो जाना जाता है कपूरथला को। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्वतों की रानी किसे कहते हैं? तो पर्वतों की रानी कहते हैं मसूरी को। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट देखते हैं। गुलाबी नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? गुलाबी नगर के नाम से जाना जाता है जयपुर को। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। आ, जैसे कि मैंने फ्रेंड्स आपको बताया कि 2017 में अहमदाबाद शहर को विश्व विरासत स्थल में यूनेस्को ने शामिल किया था। तो अभी हाल ही में 2019 में जयपुर शहर को विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया है यूनेस्को द्वारा, ये भी आप लोग याद रखिए। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सूर्यनगरी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो सूर्यनगरी के नाम से किस शहर को जाना जाता है फ्रेंड्स? जोधपुर को जाना जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान का गौरव किसे कहते हैं? तो राजस्थान का गौरव कहते हैं चित्तौड़ को। अभी नेक्स्ट देखते हैं। ताला नगरी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो ताला नगरी के नाम से जाना जाता है अलीगढ़ को। अलीगढ़ के ताले फेमस है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सात टापुओं का नगर किसे कहते हैं? सात टापुओं का नगर कहते हैं मुंबई को, ठीक है। ब्लू माउंटेन के नाम से कौन सी पहाड़ियाँ फेमस है? तो ब्लू माउंटेन के नाम से कौन सी पहाड़ियाँ फेमस है फ्रेंड्स? ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा, नीलगिरी की पहाड़ियों को ब्लू माउंटेन भी कहा जाता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पेठा नगरी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो आगरा के पेठे फेमस है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वीन ऑफ डेक्कन किसे कहा जाता है? तो क्वीन ऑफ डेक्कन कहा जाता है पुणे सिटी को, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, एशिया के अंडे की टोकरी के नाम से किस राज्य को जाना जाता है? तो एशिया के अंडे की टोकरी के नाम से जाना जाता है आंध्र प्रदेश को। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, सुरमा नगरी के नाम से कौन सा शहर मशहूर है? तो सुरमा नगरी के नाम से बरेली मशहूर है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारे वीडियो का आज का लास्ट क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हमने भारत के प्रमुख भौगोलिक उपनामों से टॉप 25 क्वेश्चंस कवर करे। तो आशा करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। इस प्रकार के नए नए वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे और पहले भी हमने इस प्रकार के काफ़ी वीडियो इस चैनल पर अपलोड कर कर रखे हैं, तो उन वीडियो की लिंक भी मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल कर रख दूंगा, तो वो वीडियो भी आप लोग देख सकते हो। और वो सारे वीडियोस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग इसी प्रकार के नए वीडियो में।